आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Given question है what is the median of the sample. हमें यहाँ पे देखा है five comma five comma eleven comma nine comma eight comma five comma eight. Okay, तो हमें इसका मीडियन फाइंड करना है। तो मीडियन बेसिकली होता क्या है, जो हमें गिवन सैंपल होता है या डेटा होता है उसका मिडिल टर्म। कब, जब हम उसको, जो हमें गिवन डेटा होता है उसको हम स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट नंबर में सबसे पहले हम लिख लेते हैं, ठीक है। स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट का मतलब क्या है, सबसे पहले हम स्मॉलेस्ट नंबर लिखते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या है, हमें फाइव फाइव हमें थ्री टाइम्स दे रखा है तो हम इसको नोट कर लेंगे फाइव कॉमा फाइव कॉमा फाइव। फिर इससे बड़ी डिजिट कौन सी होगी, यहाँ पे एट कॉमा एट, ओके। और इसके बाद क्या होगा बेसिकली नाइन, फिर होगा कॉमा इलेवन, ओके। तो अब यहाँ पे हमें नंबर ऑफ टर्म कितने दे रखे हैं, one two three four five six seven, okay. तो अब अगर नंबर ऑफ टर्म अगर ऑड है, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म ऑड है, तो उनका जो जस्ट मिडिल वाला टर्म होता है वही मीडियन होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे सेवन है तो थ्री तो ये यहाँ से लेफ्ट कर दिया, ठीक है, और थ्री यहाँ से लेफ्ट कर दिया, तो यहाँ पे जो मिडिल टर्म क्या बचा है यहाँ पे एट, ओके। तो अब अगर ये जो हमें डेटा सैंपल दे रखा है इसका अगर हम मीडियन फाइंड करेंगे, मीडियन, तो इसका मीडियन क्या हो जाएगा यहाँ पे एट, ओके। मिडिल टर्म क्या है, एट है, क्योंकि अगर हमें नंबर ऑफ टर्म्स और दे रखें तो मिडिल टर्म बेसिकली जो मीडियम, मीडियन में जो टर्म आता है, ठीक है, सबसे बीच में जो टर्म होता है वही हमारा मीडियन होता है, ठीक है। तो हमारा जो मीडियन है इस क्वेश्चन का जो मीडियन है वो क्या हो जाएगा एट, और यही एट हमारा क्या है, सही आंसर है। Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।